खान नहीं बताओ, जिस जिस पत्रकार को कहना हो आकर हमसे बात करें।
अखबार में छापा है।
हमारे चप्पल के भूत उतार देंगे बेशर्मो उतारो।
का
ऐसे की बर्बादी नरेंद्र मोदी सरकार में की जा रही है।
हम्म।
कोई लक्षद्वीप जा रहा है, कोई मदीना जा रहा है। स्मृति ईरानी को इस्लाम कबूलना है क्या?
मोटा भाई।
मोटा भाई अमित शाह तड़ी पार, इनको नमाज पढ़ना था। तो India में मस्जिद उस्जिद नहीं है ना, तो अब सीधा जब भी भाजपा वालों को नमाज वमाज पढ़ना होता है किसी नेता को, तो वो सीधा वहाँ चले जाते हैं और पत्रकार है चाटे इसको आके, इसको चाटता रहे, या तो प्रूफ दे या तो आके चाटे।
अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
मैं चैलेंज करता हूँ, या तो इसको आके चाटे या तो प्रूफ दे।
हम्म।
ये वही तड़ी पार है, ये तड़ी पार चौकी, ये है तड़ी पार ठेंगे का अचानक।
हम्म।
स्मृति ईरानी जी हिजाब से नफरत करती हैं, ये हिजाब पहनी हुई बच्ची के साथ फोटो खिंचवा रही हैं, तो क्या यहाँ के बच्चियों में कोई गड़बड़ है क्या?
हम्म। हम्म।
यहाँ के हिजाब में कोई प्रॉब्लम है क्या?
हम्म।
तो नेता कहते हैं मुसलमानों का वोट नहीं चाहिए, तो मदीने क्यों गई वो?
हम्म।
कि ये सब दलाल मीडिया है, चाटुकार मिलता मीडिया है, इनको तो, इनसे तो आज तक मैंने गोदी मीडिया को कहा को चप्पलों पर रखा है, यही चप्पल दिखाया है।
हम्म। देख
आप माफी मांगो स्मृति ईरानी देश के हिंदुओं से, माफी मांगो उन मुस्लिम बेटियों से, माफी मांगो उन देश की बेटियों से जिनको तुमने हिजाब के नाम पे सताया है।
महिला मंत्री हैं। आदाब दोस्तों, मैं आपके साथ जफर सिद्दीकी, आप देख रहे हैं Millat Times. भव्य राम मंदिर के उद्घाटन की चर्चा पूरे देश भर में बनी है। देश की राजधानी दिल्ली के अंदर हर चौराहे, हर कोने पर बोर्ड लगाए गए हैं और ये कहा जा रहा है कि राम मंदिर के उद्घाटन वाले दिन यानी कि 22 जनवरी को पूरा देश जो है वो ऐतिहासिक दिवाली मनाए। और दूसरी तरफ चारों धर्मगुरु शंकराचार्य जो है विरोध कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि राम मंदिर का शिखर नहीं बना है, उद्घाटन नहीं होना चाहिए। इस पूरे मुद्दे पर मेरे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है बाल योगी पंडित विजय शर्मा, जो तमाम सवालों के जवाब बेबाकी से देते हैं। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Millat Times में।
मोदी जी की फोटो देखो, राम जी की फोटो देखो। जी ये देखो, मोदी जी की फोटो देखो, राम जी की फोटो देखो, देख रहे हो?
क्या दिखा रहे हैं पंडित जी?
राम जी के बराबर मोदी जी को लगाया इतने बड़े में, और सारे नेता छोटे छोटे, मतलब कि मोदी भी बड़े हो गए राम जी से। देख रहे हो?
अब आप ये दिल्ली का आपने बात की तो मैं दिल्ली के प्रदेश जो है भारतीय
कहाँ की तस्वीर दिखा रहे हैं पंडित जी? जी जी।
मोदी जी की फोटो देखो, राम जी की फोटो देखो।
जनता पार्टी दिल्ली मंदिर प्रकोष्ठ, ये मंदिर का प्रकोष्ठ बनाया गया है।
जी।
मतलब हर जगह भाजपा पुजारियों को हटाकर अब कुछ दिन में भारतीय जनता पार्टी मुस्लिम वो मस्जिद प्रकोष्ठ भी बन जाएगा, तो वहाँ भाजपा के जो मुसलमान टाइप के जो लोग होंगे वो काम करेंगे।
हम्म। अच्छा। हम्म।
मतलब आप समझ रहे हैं कि राम से बड़े कौन, मोदी जी।
जी। हम्म।
अब आते हैं कि आपका कहना यह है कि शंकराचार्य विरोध कर रहे हैं, तो क्या वो Hindu विरोधी हैं?
जी।
सनातन को नहीं पता। जिन्होंने हमको राम के बारे में बताया, राम के आदर्शों के बारे में बताया, राम के चरित्र के बारे में बताया, आज उनकी बात नहीं मानी जा रही है।
हम्म। हम्म।
लेकिन उन पे तो इल्जाम लग रहा है पंडित जी।
चप्पलों से लात खान, चप्पल मार खानी बताओ, जिस जिस पत्रकार को कहना हो आकर हमसे बात करें, हम मारे चप्पल के भूत उतार देंगे बेशर्मो दलालो।
अखबार में छापा है, कहा है पांच लाख रुपए का रिश्वत लिया है।
अगर एक भी संग हम हमने कहा हम का हम तो कह रहे उस पत्रकार से चाटे इसको आके, इसको चाटता रहे, या तो प्रूफ दे या तो आके चाटे।
हम्म। हम्म।
मैं चैलेंज करता हूँ, या तो इसको आके चाटे या तो प्रूफ दे, इसको प्रूफ दे, वो इसको चाटे या तो प्रूफ दे के कहाँ लिया शंकराचार्य ने पैसा।
हम्म। हम्म।
दलालों बेशर्मो, तुमको शर्म ना आई हमारे धार्मिक गुरुओं पे इस तरह का इल्जाम लगा तो लगाते हुए?
हम्म।
ये कौन से भाजपा ने छूट दे रखी है मीडिया वालों को?
हाँ।
आप किसी के भी चरित्र पे उंगली उठा सकते हैं।
हम्म।
शंकराचार्य कोई आम इंसान नहीं है, 120 करोड़ हिंदुओं की आस्था का प्रतीक है, उनमें इस तरह का इल्जाम नहीं सहेगा संत समाज।
हम्म। हम्म।
इसके लिए आंदोलन करने की तैयारी भी की जाएगी। बेशर्मो दलालों, कोर्ट में घसीटेंगे इस बेशर्म दलाल को।
भाजपा को चेता रहे हैं आप।
भाजपा कैसी भाजपा? भाजपा का नाम कुछ दिन में होगा भाजपा, भाजपा, भाजपा। उसका नाम कुछ दिन में होगा भाजपा। क्योंकि क्यों?
हम्म।
क्योंकि जिस तरह से संतों का अपमान और देश में पैसे की बर्बादी नरेंद्र मोदी सरकार में की जा रही है, कोई लक्षद्वीप जा रहा है, कोई मदीना जा रहा है।
हम्म। हम्म। जी।
अब मैं आपसे पूछता हूं, स्मृति ईरानी को इस्लाम कबूलना है क्या?
हम्म। स्मृति ईरानी बता सकती हैं?
क्योंकि वो मदीने गई थी। क्योंकि जब मैं मस्जिद जाता हूँ, जहाँ मस्जिद, तो मैं इस्लाम कबूलने जाता हूँ।
हम्म। हम्म।
ये भाजपा के अंधभक्तों, गोबर भक्तों का है।
हाँ।
तो स्मृति ईरानी इस्लाम कबूलने गई थी क्या?
हम्म।
अब अंधभक्त कह रहे हैं कि बगल में मंदिर बनवाएंगे, तुम्हारे बाप की जगह है मंदिर बनवा लोगे तुम लोग, हर जगह मंदिर ही बनवा लोगे।
हम्म।
कुछ अंधभक्त कह रहे हैं कि स्मृति ईरानी वहाँ गई है, उसके बगल में मंदिर बन जाएगा। बताओ बताओ कि, कि इनके बाप की जगह हर जगह है ना कि जहाँ भी आएंगे मंदिर बनवा लेंगे।
मदीना के बराबर में। हम्म। हम्म।
तो ये तो अंधभक्तों की कहानी है।
जी।
दूसरा, स्मृति ईरानी जी हिजाब से नफरत करती हैं।
हम्म।
हिजाब में इनके पार्टी के अब नेता, जब इनकी सरकार कर्नाटका में थी, हिजाब का मुद्दा चल रहा था, तब तो इन्होंने कुछ नहीं बोला, पाबंदी लगा दी थी।
हम्म। हम्म, पाबंदी लगा दी थी। हम्म।
उसके बाद भी ये हिजाब पहनी हुई बच्ची के साथ फोटो खिंचवा रही हैं, तो क्या यहाँ के बच्चियों में कोई गड़बड़ है क्या?
हम्म। हम्म। हम्म।
यहाँ के हिजाब में कोई प्रॉब्लम है क्या?
हम्म।
तो ये लोग के नियत और नियति दोनों में अंतर है। ये लोग बेशर्म हैं। माफी मांगे, आप माफी मांगो स्मृति ईरानी देश के हिंदुओं से, माफी मांगो उन मुस्लिम बेटियों से, माफी मांगो उन बे, बे, देश की बेटियों से जिनको तुमने हिजाब के नाम पे सताया है।
हम्म। महिला मंत्री हैं। हम्म।
एक बच्ची को कितने लड़कों ने घेरा था, लेकिन वो हिजाब पहनी हुई थी।
हम्म।
आज उन्हीं बच्चियों के साथ आपको फोटो खिंचाने का अवसर लेना पड़ रहा है।
हम्म।
मुसलमान को अपने तरफ लाने के लिए इस तरह काम करना पड़ रहा है। कुछ तो नेता कहते हैं मुसलमानों का वोट नहीं चाहिए, तो मदीने क्यों गई वो?
हम्म।
तो हम भी कह दें कि हमने उनको नमाज पढ़ते हुए देखा मदीने में, बोले
हम्म।
बोल दें, जैसे वो प्रियंका गांधी को कर रही थी। तो ऐसे नेताओं के चरित्र और चाल ढाल में कुछ अंतर होता है।
अच्छा, लेकिन एक तरफ जो है राम मंदिर का जो हाँ।
क्या है राम मंदिर? जब राम मंदिर पूरा बना नहीं तो क्या है राम मंदिर? राम मंदिर पूरा बनने दो।
प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, आप पंडित जी खामखा विरोध करते हैं, मोदी विरोधी हैं आप तो।
मैं अच्छा ही बताओ, तुम्हारे कभी पूरी मस्जिद बिना बने उसमें कोई भी अजान पजाना काम शुरू करोगे?
हम्म। नहीं करते हम।
तो हमारे यहाँ कैसे अधूरी मंदिर में तुम पूजा पाठ शुरू कर दोगे?
तो देश के प्रधानमंत्री
तो देश के प्रधानमंत्री, फिर मैं तुमसे, तुम आप तुम देश के प्रधानमंत्री के बाद दिमाग नहीं है, मान लो कि वो गलत कर रहे हैं, तुम भी पागल बोल रहे हो क्या?
हम्म।
पढ़े लिखे नहीं हो, गोबर खाते हो क्या? बोलो।
देश की बड़ी तादाद में जनता उनके साथ है, बात कर रहे हैं आप।
कोई नहीं है साथ में, कोई नहीं है साथ में। आप देखिएगा आने वाले बाईस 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 तारीख को, बाईस तारीख को अगर ये ऐसा कुछ करते हैं तो प्रलय आएगा, इसका परिणाम भाजपा को झेलना पड़ जाएगा।
घर घर में एक गाना बज रहा है, राम आएंगे, भाग खुल जाएंगे। हम्म। हम्म।
हो सकता है भाजपा की सरकार एक चार पांच जगह से गिर जाए, क्योंकि उधर शिवराज सिंह और वसुंधरा राजे काफी तेजी से मेहनत कर रही है सरकार गिराने के चक्कर में।
अच्छा।
खुद शिवराज चौहान कह चुके हैं कि तुम डीजे बाजा खुद बजाओ, वीडियो वायरल हुआ है, मैं देख लूंगा।
हम्म।
मतलब वो आज भी कहते हैं मैं मुख्यमंत्री हूं, मेरे आदेश पे चलेगा मध्य प्रदेश।
हम्म।
और उधर वसुंधरा राजे ने अपनी एक सीट जो कीमती जो उनके राज्य मंत्री थे वो हार गए, और दो डिप्टी सीएम की कुर्सी खतरे में है क्योंकि कोर्ट का आदेश आने वाला है। कोई डिप्टी सीएम नहीं होता पद, आपने डिप्टी सीएम की पद की शपथ दिलाई है, तो ये भी असंवैधानिक है।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं से इन पे राम का प्रकोप पड़ रहा है और इनकी सरकार अब दोबारा 2024 में नहीं आने वाली।
अच्छा। घर घर में गाना बज रहा है, हमारे भाग खुल जाएंगे जब राम आएंगे।
राम आज आए हैं, राम आज आए हैं, 2024 में राम आए हैं।
हम्म।
बेशर्मो दलालो, 500 साल का संघर्ष है, राम को लाने का संघर्ष नहीं है, राम को स्थापित करने का संघर्ष था।
हम्म। हम्म।
बेशर्मो दलालो पढ़ो बोले जाकर कि राम को लाने का संघर्ष नहीं था, राम को स्थापित करने की जगह था।
हम्म।
वो संघर्ष राम के स्थान को पाने का संघर्ष था।
हम्म।
राम तो कब के आ गए थे, राम तो त्रेता से आए हुए हैं, राम आज नहीं, राम तो त्रेता से आए हुए हैं।
तो स्थान दे दिया मोदी जी ने। हम्म।
ये आज बताएंगे नरेंद्र मोदी को पता नहीं है क्या बेशर्मो।
हम्म।
और तुमको बताएं, मोटा भाई, मो, मोटा भाई अमित शाह तड़ी पार, तड़ी पार बेशर्म।
हम्म। कौन मोटा भाई? देश के गृह मंत्री है,
तो सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानोगे तुम?
मानेंगे तो देश के गृह मंत्री का क्यों अपमान करते हैं आप?
तो बस बोलो तड़ी पार, तो तुम भाई बोलो ना तड़ी पार, आप बोलो। अब हंसी आ रही है तुम लोगों को, आप तड़ी पार कैसे बोल सकते हैं भाई? ये विडंबना है।
भाई हम तो निष्पक्ष पत्रकारिता करेंगे ना, हम आपके हिसाब से थोड़ी चलेंगे, आप तो मोदी विरोधी हैं।
देखो शंकरा शं, शंकराचार्य ने क्या कहा, राम को किसने लाया?
हम्म।
वक्तव्य कल ये आया है कि ये संप्रदाय, ये रामानंद संप्रदाय का मंदिर है, शंकराचार्यों का, शैवों का, शाक्तों का यहाँ क्या काम है। तो हमारा ये कहना है कि उस वो जो जगह है जहाँ चंपत राय इस समय बैठे हुए हैं वो बहुत बड़ी जगह है, उनको बहुत उदार हृदय रखने की आवश्यकता है। और ये Hindu समाज में फूट डालने वाला वक्तव्य है उनका कि रामानंद संप्रदाय का है। अगर रामानंद संप्रदाय का है तो बाकी Hindu समाज से क्यों चंदा लिया गया?
जिस समय ये मंदिर बनाने की बात थी, चंदा लिया जा रहा था, उस समय क्यों नहीं ये स्पष्ट कर दिया गया कि रामानंद संप्रदाय का है, तो रामानंद संप्रदाय के लोग चंदा देते, बाकी लोग ना देते। लेकिन इसमें तो हर Hindu ने दिया, हर राम भक्त ने दिया, हर देशवासी ने दिया।
हम्म। हम्म। क्या कह रहे हैं तो आप पंडित जी?
वो रामानंद संप्रदाय
तो मतलब ये लोग मंदिर हथियाने के चक्कर में भी लग गए। और इधर देखिए, ये मदीने गई हैं हमारी स्मृति ईरानी, इनको नमाज पढ़ना था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो India में मस्जिद उस्जिद नहीं है ना, तो अब सीधा जब भी भाजपा वालों को नमाज वमाज पढ़ना होता है किसी नेता को, तो वो सीधा वहाँ चले जाते हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
और मैं एक बात बता दूं, इनके रामायण में अगर आप पढ़ोगे तो आपको हंसी आ जाएगी, क्योंकि मोटा भाई के अनुसार, मोटा भाई के अनुसार, मोटा भाई, आप समझते हैं मोटा भाई कौन?
हम्म। हम्म।
कौन मोटा भाई?
कौन है बताइए।
उनके अनुसार जब रावण से
हम्म।
रावण अंतिम सांस ले रहा था तो राम ने भरत को भेजा।
जी।
इसका मतलब भरत गए थे वनवास में, लक्ष्मण नहीं गए थे। ये तो मोटा भाई की रामायण है।
हम्म।
तो ऐसे बेसर में नमूने हम लोगों को राम जी पढ़ाने आए।
गृह मंत्री हैं देश के।
गृह मंत्री सुनो, दस्ताने अमित शाह पंचानवे दिन बिताए थे जेल में।
हम्म।
वही शख्स है जिसको भारतीय न्यायालय ने समाज में रहने लायक नहीं समझा था।
हम्म।
ये वही तड़ी पार है, ये तड़ी पार चौकी, ये है तड़ी पार ठेंगे का चाणक्य।
हम्म। हम्म।
और ये अगर मान लो आप कुछ दिन में किताब बनने वाली है जिसमें मोदी जी राम होंगे और वो लक्ष्मण को भेजेंगे, मतलब अमित शाह को भेजेंगे कि जाओ विधायक खरीद के लेके आओ, जाओ सरकार गिरा के आओ, जाओ सत्ता कैसे बदली जाए, ईडी कहाँ भेजी जाए, ये करके आओ।
हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म।
बेशर्मो दलालो, तुम राम को समझ पाओगे?
हम्म।
राम की तरह तुम राजनीति कर पाओगे? तुम तो दलाल हो, बेशर्म हो, राम के नाम में बिजनेस और धंधा करने आए हो।
आप लाख विरोध कर लीजिए देश की बड़ी मीडिया मैं मेरी बात हाँ।
शंकरा शंकराचार्य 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 से बड़ी ना मीडिया, ना ना मोदी, ना भाजपा।
स, सवाल सुन लीजिए, बिलबिलाइए मत पंडित जी।
पहले सुनिए तो सुनिए, अगर आप अपने यहाँ के बड़े मौलाना की बात मानते हैं तो अगर आप इस तरह की भाषा का प्रयोग करेंगे तो हम आपके ऊपर ही मुकदमा करेंगे, क्योंकि आप हमारे संतों का अपमान कर रहे हैं।
हाँ। हाँ। हम्म। अच्छा। हाँ नहीं मेरी
हमारे संतों से बड़ा, हमारे धर्म, आपके अगर धर्म में मौलवी और मौलाना से बड़ा कोई नहीं है तो हमारे यहाँ शंकराचार्य से बड़ा नहीं है।
हम्म।
और बार बार आप ये बोल बोल के बेलना कर रहे हैं, और फिर आप एक मुस्लिम समाज के हैं, फिर आप लंगड़ाते हुए यूपी में आएंगे और यूपी पुलिस आपको मारेगी, कहो तो करके दिखा दे।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
इसीलिए सोच समझ के बोलो।
नहीं सवाल तो सुनिए, देश के जो बड़े चैनल है, आज तक है, टीवी नाइन भारत, उन्होंने ये लिखा है अपनी गाड़ियों पर, मेरी बात सुन लीजिए, उन्होंने अपनी गाड़ी पर पूरे बसों पर स्टिकर लगाया है, राम आएंगे,
आज तक, आज तक, आज, आज, अरे दलाली करने वाले हैं बेशर्मो। राम आज नहीं है, राम त्रेता में आ चुके हैं, राम त्रेता में, राम त्रेता में ही आ चुके हैं,
राम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे। हम्म।
राम त्रेता में ही आ चुके हैं, कोई नहीं ला रहा है राम को। लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहूंगा आपसे कि ये सब दलाल मीडिया है, चाटुकार मिलता मिल, मीडिया है।
हम्म। हम्म।
इनको तो, इनसे तो आज तक मैंने गोदी मीडिया को कहा को चप्पलों पर रखा है, यही चप्पल दिखाया है।
हम्म।
और जिस दिन हम स्टूडियो में घुस के मारे बेशर्मों को, उल्लू पुल्लू को तो ये बदतमीजी करके देख लें हमसे।
देश का नंबर वन चैनल। हम्म।
और मैं एक चीज़ और बोल दूं, इसीलिए मैंने आज तक गोदी मीडिया का बायकॉट करके रखा है। तमाम चैनलों से मेरे पास फोन आते हैं, आज तक, जी News, सब लोग फोन करते हैं, लेकिन मैंने पूरी तरह से नकार दिया, थूक दिया इनके मुंह में।
हम्म।
मैं यूट्यूबरों को और कॉमन चैनल वालों को इंटरव्यू दे दूंगा मैं, लेकिन मैं गोदी मीडिया को एक भी इंटरव्यू नहीं दूंगा। Congress भले माने ना माने, लेकिन मैंने इनका परित्याग कर दिया है।
हम्म।
मैं श्राप देता हूं गोदी मीडिया को कि आने वाले समय में तुम्हारे, तुम्हारे चैनल पे, तुम्हारी बातों पे विश्वास इस देश की जनता नहीं करेगी। ये श्राप है, ये श्राप है एक ब्राह्मण का।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ थे पंडित बाल योगी विजय शर्मा, जिन्होंने बेबाकी से तमाम सवालों के जवाब दिए और उन्होंने यहां तक के, अ, शराब दिया उन चैनलों को जो अपने बसों पर ये लिखकर घूम रहे हैं, राम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे।
क्योंकि राम त्रेता में आ चुके हैं, फिर कौन से राम आ रहे हैं?
हम्म। हम्म।
बेशर्मो दलालो, इससे पहले तुमने राम के दर्शन नहीं किए थे, राम मंदिर कहीं नहीं थी।
हम्म।
राम को स्थापित करने की बात चल रही है, राम के लाने की बात नहीं चली।
हम्म। जी।
और जो राम को लाए हैं वो अपने बाप को पैदा करके दिखाएं।
हम्म। आप पूरी वीडियो को देखकर क्या कुछ सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जाके जरूर बताइए और देखते रहिए Millat Times.